कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप मेरे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Baat Apne Desh Ki। तो जो आज हमारा मुद्दा है उस वो मुद्दा इसलिए आवश्यक है क्योंकि उस मुद्दे से तमाम जो जन सुविधाएं हैं, तमाम जो व्यवस्थाएं हैं, चाहे शासन की हो चाहे प्रशासन की हो, जुड़ी हुई हैं। और इस मुद्दे का सीधा सरोकार आम जनता से है, क्योंकि जनता बिना तो ना किसी राष्ट्र की, ना किसी राज्य की, ना किसी समाज की हम कल्पना भी नहीं कर सकते। और जनता ही लोकतंत्र का हिस्सा है, जनता के माध्यम से ही सरकारें आती हैं और जाती हैं। और कोई भी चुनाव होता है वो बिना जनता के संभव ही नहीं है कि जनता ही वोट करती है, इसे जनता को जनार्दन कहा जाता है, जनता जनार्दन। पर इन जनता जनार्दन के बीच सबसे बड़ी समस्या जब आती है जब जनता जनार्दन वोट तो करती है पर उनके साथ न्याय नहीं होता है। और न्याय भी ऐसा जिसको लेके बहुत जद्दोजहद होती है और तमाम वादे किए जाते हैं न्याय को लेकर। पर यहाँ पर जो न्याय की बात है वो न्याय की बात यहाँ पर इसलिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगर जनता ने आपको वोट दिया है तो उस वोट के साथ आपको न्याय करते हुए उनकी सारी सुख सुविधाओं का, उनकी सारी समस्याओं का, उनकी सारी परेशानियों का निदान आपको करना है, क्योंकि सर जनता ने आपको सत्ता की कुर्सी पर बैठाया है। तो तमाम राज्यों की जिम्मेदारी इस मुद्दे पर है और साथ ही साथ जो केंद्र सरकार है उसकी जिम्मेदारी भी है कि जनता जनार्दन की जो भी समस्या है, जो भी दिक्कतें हैं, उसका निदान किया जाए, समाधान किया जाए। तो जो आज हमारा मुद्दा है वो है समीक्षा जरूरी है। समीक्षा यानी किसी भी चीज का, किसी भी योजना का, किसी भी विस्तार का, किसी भी व्यवस्था का एक आकलन करना समीक्षा कहते हैं। पर समीक्षा जब बेहतर ढंग से होती है तो उसके परिणाम बहुत बेहतर आते हैं। पर समीक्षा होना भी जरूरी है और समीक्षा बेहतर रूप से होना जरूरी है, ये दोनों बहुत जरूरी हैं और इनका अपना अपना अस्तित्व है। अगर समीक्षा होगी तो उसका परिणाम अच्छा आएगा और समीक्षा बेहतर तरीके से होगी तो परिणाम बहुत अच्छा आएगा। पर इन परिणामों के बीच सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि, कि हम परिणाम की बात करते हैं, समीक्षा की बात करते हैं, पर समीक्षा का निर्धारण कौन करेगा? निर्धारण तो करेगी सरकार और निर्धारण करेगी जो आपकी नौकरशाही, ब्यूरोक्रेट्स। और जब सरकार उस तरफ ध्यान नहीं देती है और ब्यूरोक्रेट्स उस तरफ ध्यान नहीं देते हैं, तो ध्यान दिलाना हम जैसे खबरनवीसों की जिम्मेदारी बन जाती है, क्योंकि हम लोकतंत्र के चौथे स्तंभ हैं और चौथे स्तंभ होने के नाते ये हमारी नैतिक जिम्मेदारी है कि हमको जनता के जो भी मुद्दे हैं, जो भी समस्या है, उसको बेहतर ढंग से पेश करना है और तमाम जो लोग हैं, जो इससे जिम्मेदार लोग हैं, चाहे सरकार हो चाहे अफसरशाही हो, उसको बताना है कि आपने यहाँ गलतियाँ की हैं और आपको इसका देखना चाहिए कि इसको कैसे निदान हो। तो अगर हम समीक्षा की बात करें तो हम चरणबद्ध तरीके से बात करेंगे कि आज के समय में जो सबसे बड़ी समस्या है वो महंगाई की है और महंगाई पर तमाम वादे होते हैं। महंगाई चुनाव के समय कम हो जाती है और चुनाव बाद फिर शुरू हो जाती है, ये भी हम देख रहे हैं। पांच राज्यों में चुनाव थे और जैसे चुनाव खत्म हुए महंगाई डायन ने फिर अपना मुंह खोल दिया और जो जनता है, जो गरीब आय वर्ग लोग हैं, जो मध्यम आय वर्ग लोग हैं, वो फिर परेशान होने शुरू हो गए। तो जो महंगाई है उसकी समीक्षा कौन करेगा? उसकी समीक्षा करने की जिम्मेदारी, उसको रोकने की जिम्मेदारी सरकार की होती है और साथ ही साथ होती है अफसरशाही की। पर यहाँ पर जब सरकार किसी भी बात की, किसी भी स्थिति की, किसी भी परेशानी की, समस्या की जब समीक्षा करेगी तो उसको पता चलेगा कि गलतियाँ कहाँ पर हैं, आप कैसे चीज़ों को रोक सकते हैं और बेहतर कर सकते हैं। पर जब सरकार उस तरफ ध्यान देगी तब। तो आज के समय में जो महंगाई की समस्या है उसको ध्यान, उसकी समीक्षा करना इसलिए जरूरी है। जब हम समीक्षा करेंगे तो हमको पता चलेगा कि जो लगातार रेट बढ़ रहा है, जो दर बढ़ रही है, वो क्यों बढ़ रही है और दर को रोकने के लिए हम कौन-कौन से प्रयास कर सकते हैं। क्या वो प्रयास उत्पादन स्तर पर हो सकते हैं, क्या वो प्रयास मंडी स्तर पर हो सकते हैं, क्या वो प्रयास आड़ती स्तर पर हो सकते हैं, क्या वो प्रयास थोक स्तर पर हो सकते हैं, क्या वो प्रयास खुदरा स्तर पर हो सकते हैं, या क्या वो प्रयास जो जहां से शुरुआत हो रही है वहां से हो सकते हैं, यानी जहां से समस्या जन्म ले रही है। और जब हम इन तरफ इस तरफ इन सारे चीज़ों को ध्यान चरणबद्ध तरीके से ध्यान देंगे तो हमको पता चलेगा, समीक्षा करेंगे तो कहाँ पर नाकामी हो रही है और कहाँ से महंगाई जो है वो लगातार बढ़ रही है। लगातार देखा जाता है कि महंगाई की सबसे बड़ी जो वजह होती है वो पेट्रोल डीजल के रेट होते हैं। और कहा जाता है पेट्रोल डीजल के जब रेट बढ़ते हैं तो रेट बढ़ने से तमाम चीज़ें महंगी हो जाती है, चाहे भाड़ा हो, चाहे उत्पादकता हो, चाहे लागत हो, जिसके कारण तमाम चीज़ों के रेट महंगे होते हैं और उसका खामियाजा आम जनता को भुगतना पड़ता है। तो सबसे बड़ी बात है कि पेट्रोल डीजल है उनको हम लगातार प्रयास करते हैं, लगातार जो व्यापारी वर्ग है, लगातार जो सामान्य वर्ग है, जनता है, वो मांग उठाती रही है कि पेट्रोल डीजल को जीएसटी रेट में लाया जाए। और जब जीएसटी में पेट्रोल डीजल आ जाएगा तो उस पर केवल मैं जो सबसे ज़्यादा हाईएस्ट जीएसटी रेट है 28%, वो केवल लागू हो सकेगा। तो जो बयालीस परसेंट, पैंतालीस परसेंट, अड़तालीस परसेंट का जो इस समय टैक्सेस चल रहा है, जिसके कारण पेट्रोल आज के समय में डीजल आज के समय में बहुत महंगा बिक रहा है, जिसके कारण तमाम चीज़ें महंगी हो रही हैं। भाई अगर बसों ने किराया बढ़ा तो उन्होंने पेट्रोल डीजल का वास्ता दिया, अगर सब्जी महंगी हुई तो उन्होंने कहा भाड़े का वास्ते पेट्रोल डीजल महंगा हो गया है, अगर आम परिवहन महंगे हुए तो उन्होंने कहा पेट्रोल डीजल महंगा हो गया है, अगर कैब सर्विस महंगी हुई तो उन्होंने कहा पेट्रोल डीजल महंगा हो गया है, अगर ईंट भट्टे महंगे हुए तो उन्होंने कहा पेट्रोल डीजल महंगा हो गया है। यानी जो पेट्रोल डीजल है इनका सीधा सरोकार हर व्यवस्था से है, हर व्यवसाय से है, और जब पेट्रोल डीजल महंगे होते हैं तो उससे तमाम चीज़ें प्रभावित होती हैं और इन पर काम करने की ज़रूरत होनी चाहिए। पर सरकार को ध्यान देना पड़ेगा कि आपको इन चीज़ों पर कैसे नियंत्रण करना है, आपको जमाखोरी पर नियंत्रण कैसे करना है, आपको आड़तियों पर नियंत्रण कैसे करना है, और आपको जो तेल कंपनियां हैं उनकी समीक्षा भी करनी पड़ेगी, उनके जो दाम है उनकी समीक्षा करनी पड़ेगी कि क्या वो दाम अंतर्राष्ट्रीय बाजार के हिसाब से सेट कर रहे हैं, अगर नहीं सेट कर रहे हैं तो उनके लिए क्या करना चाहिए, और अगर वो उसके साथ निर्धारित कर रहे हैं तो क्या वो निर्धारण सही है। और जब पेट्रोल डीजल के रेट अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बैरल के हिसाब से होता है, अगर कम होता है तो क्या वो कमी का लाभ पेट्रोल और डीजल कंपनियां आम जनता को दे रही हैं, ये भी समीक्षा जरूरी है। तो इसकी समीक्षा कौन करे? इसकी समीक्षा करने के लिए मेरा मानना यह है कि सरकार को महकमा एक गठित करना होगा जो केवल और केवल सारी चीज़ों की समीक्षा करे। हालांकि समीक्षा अधिकारी तो विभागों में होते हैं, सचिवालय में भी होते हैं, पर समीक्षा अधिकारियों की क्या नीति है, इनकी क्या जवाबदेही है, मुझे इस बात की जानकारी नहीं है। और अगर जवाबदेही होती तो फिर क्या बेहतर करते। पर यहाँ पर जवाबदेही के लिए आपको एक अलग महकमा, जैसे हम हर सरकार हर अलग विषय के लिए, हर अलग विभाग के लिए, हर अलग व्यवस्था के लिए एक महकमा गठित करती है, तो आपको ऐसा महकमा भी गठित करना चाहिए। मेरा मानना यह है, और मैं अपने कार्यक्रम के माध्यम से यही बात सरकार को कहना चाहूँगा कि अगर एक महकमा बनाते हैं जिसका काम केवल और केवल सारे दाम निर्धारण की समीक्षा हो, जो दाम निर्धारित हो रहे हैं उनकी समीक्षा होनी चाहिए। हालांकि हर जो विभाग है, मंत्रालय है, उसमें समीक्षाएं होती हैं, पर एक समीक्षा विभाग अलग से गठित होना चाहिए जिसका काम केवल और केवल आज के समय में समीक्षा हो, दाम की निर्धारण हो, नीति हो। तो ये तो बात हमने की पेट्रोल डीजल की। दूसरा जो महत्वपूर्ण मुद्दा है, जो महत्वपूर्ण जहां पर समीक्षा की उम्मीद है, वो है शिक्षा की नीति। आज के समय में शिक्षा लगातार महंगी होती जा रही है। सरकारी स्कूलों के अलावा जो प्राइवेट निजी स्कूल है वो लगातार अपनी फीस बढ़ाते चले जा रहे हैं। क्या पैमाना है, क्या मानकता है, क्या मानकता पूरे कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, और फीस का कैसे लगातार वो बढ़ा रहे हैं, फीस का क्या उनका मानक है, क्या अर्हता है, किस हिसाब से उनका गाइडलाइंस है, इसकी फॉलो नहीं। सरकार नीति बनाती है, नई शिक्षा नीति 2020 में लाई गई है।
पर उस शिक्षा नीति के मुताबिक आप कैसे काम करेंगे, सीबीएसई पैटर्न कैसे काम करेगा, आईसीएसई पैटर्न कैसे काम करेगा, एनसीईआरटी पैटर्न कैसे काम करेगा, इस पर भी समीक्षा होनी जरूरी है। एक दाम निर्धारण शुल्क होना जरूरी है। अगर कुछ आप एडिशनल सुविधाएं दे रहे हैं तो उसका निर्धारण कर सकते हैं, पर उसका भी आपको एक गाइडलाइंस का फॉलो करना पड़ेगा। और ऐसी जो नीति की ज़रूरत, ऐसी समीक्षा नीति की ज़रूरत इस समय शिक्षा विभाग में है। हम देख रहे हैं तमाम तरह के शुल्क लगा दिए जाते हैं जिनका शुल्क को लेना देना नहीं है, चाहे एडमिशन शुल्क हो, चाहे अन्य शुल्क हो, चाहे ट्यूशन फीस हो, या तमाम चीज़ें ऐसी है जिसके कारण लगातार आम वर्ग, जो आम जनता है, वो पिसती जा रही है और अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा दिलाना उनके लिए एक महज एक ख्वाब बनता जा रहा है। क्योंकि जो मध्यम आय वर्ग है वो सोचता है कि हम अपने बच्चों को अच्छे स्कूल में पढ़ाएं, जो स्कूल में अच्छी शिक्षा हो, बेहतर विकास हो, तमाम तरह की करिकुलम एक्टिविटीज़ हों, जिससे कि उनके बच्चे का संपूर्ण विकास हो सके, संपूर्ण संपूर्ण रूप से वो व्यक्ति बन सके और साथ ही साथ आगे बढ़ सके। जो जीवन की आज की दौड़ है उसमें बिल्कुल पीछे ना रह पाए और बढ़ता चला जाए। तो इसके लिए कोशिश करता है कि अच्छे स्कूल में एडमिशन हो, जहाँ पर पढ़ाई अच्छी हो। पर इन स्कूलों में भी जिस तरह हम देख रहे हैं कि नीतियाँ बनती हैं, सरकार नीति बनाती है, पर नीति की समीक्षा नहीं होती है। तो सबसे बड़ी बात है सीबीएसई, आईसीएसई और जो पैटर्न है, इनका एक शुल्क निर्धारण होना चाहिए कि आप यही शुल्क निर्धारित करेंगे और साथ ही साथ जो फीस स्टैंडर्ड है वो भी एक जगह पर सीमित करना चाहिए कि इससे ज़्यादा आप फीस नहीं ले सकते हैं। आप सुविधाएं चाहे जितनी अच्छी दें, पर आपको इन फीसों के अंदर ही बच्चों से फीस लेनी पड़ेगी, इससे ज़्यादा आप फीस नहीं ले सकते हैं। इसके अलावा हम देखते हैं जब हम लोग, जब हमारा बचपन था तो उस समय किताबें अलग होती थी, तो किताबों के साथ साथ कोई बाध्यता नहीं होती थी कि आपको उस दुकान से लेना है, उस दुकान से स्कूल बैग लेना है, उसी दुकान से आपको ड्रेस लेना है, उसी दुकान से आपको सिलेबस लेना है। तो यहाँ पर ये बाध्यता ख़त्म करनी चाहिए। हालांकि उत्तर प्रदेश में अगर मैं बात करूँ, अभी हाल में ही एक आदेश आया था, उसमें कहा गया था कि किसी को बाध्य नहीं करना है, और पर जब आदेश आता है तब तक बहुत देर हो चुकी होती है और सत्र शुरू हो जाता है, और जो अभिभावक होते हैं वो अपने बच्चों को पढ़ाने के लालसा में बहुत जल्दी सारी चीज़ों को मुहैया कर देते हैं अपने बच्चों के लिए। तो यहाँ पर जो आदेश आता है वो भी काफ़ी देर से आता है और जिसका खामियाजा अभिभावक भुगतता है। और जिस तरह से जो सिलेबस है, जो चीज़ें हैं, जो किताबें हैं, जो कॉपी है, वो इस तरह महंगी बनाई जाती हैं, इतनी महंगा वो कोर्स होता है कि निश्चित रूप से जब उसको अभिभावक लेने जाता है तो उसको बड़ा कष्ट होता है। तो यहाँ पर प्राइवेटीकरण जो होता है, निजीकरण होता है, उसके कारण बड़े कमीशन की लालसा में यहाँ पर कुछ विशेष स्तर की किताबें लगा दी जाती है, जो कि होना गलत है। यहाँ पर अगर एक नीति हो कि आपको इस राइटर की या इस ब्रांड की आपको किताबें लगानी है, वही ब्रांड चलेगा और वो ब्रांड पूरे देश भर में लोगों को लेना पड़ेगा और उस ब्रांड की पूरे देश में कीमत एक जैसी रहेगी, समान रहेगी। और जब समान आप कीमत रखेंगे तो लोगों का कष्ट कम होगा, चाहे आईसीएसई पैटर्न की बात करें और चाहे हम सीबीएसई पैटर्न की बात करें, एक रेट होना चाहिए। भाई भाई कोर्स का रेट तो एक, क्योंकि एजेंसी एक रहेगी, व्यवस्था एक रहेगी, ब्रांड एक रहेगा, उसको छापने वाला एक रहेगा, तो यहाँ पर समस्या है वो कम रहेगी और साथ ही साथ निर्धारण भी हो सकेगा। हाँ, उनकी प्रिंटिंग प्रेस अलग अलग व्यवस्थाओं में अलग अलग राज्यों में अलग हो सकती है, उसमें कोई लेना देना नहीं है, पर नीति और रेट और जो शुल्क हो वो एक होना चाहिए। तो ये शिक्षा नीति की बात हुई, इस पर समीक्षा होना बहुत जरूरी है। अब हम आते हैं वस्तुओं के दाम निर्धारण नीति पर। इसकी समीक्षा बहुत होनी जरूरी है क्योंकि हम लगातार देखते हैं किसी भी चीज के दाम बढ़ जाते हैं और कोई कंपनी इसकी उत्तरदायी नहीं होती कि उसने कंपनी के इतने दाम क्यों बढ़ाए। हम देख रहे हैं लगातार खाद्य तेलों के दाम लगभग लगभग दोगुने हो चुके हैं। तो ये जानना भी यहाँ पर समीक्षा करनी जरूरी है। यहाँ पर सरकार को, अफसरशाही को ये जिम्मेदारी निभानी चाहिए कि वो समीक्षा करें कि अगर तेल के दाम बढ़े हैं तो ऐसी कौन सी चीज़ महंगी हो गई है कि आपको तेल को दोगुने दाम में बेचना पड़ रहा है। कोई महामारी, कोई बड़ी समस्या, कोई ऐसी दिक्कत कि आप चीज़ें, आपको उत्पादन कम हो रहा है, मुहैया नहीं करा पा रहे हैं, तो आप दाम बढ़ाए। पर यहाँ पर जवाबदेही कोई नहीं होती है और मनमाने रूप से दाम बढ़ाए जाते हैं और जनता को मजबूरन उन चीज़ों को खरीदना पड़ता है, क्योंकि अपने आप को समाज में बनाए रखना और रोजी रोटी चलाना सबकी नैतिक ज़रूरत है। और साथ ही साथ यहाँ पर जब दाम निर्धारण करते हैं तो तमाम, चाहे खाद्य विभाग हो चाहे टेक्नोलॉजी हो, हम देखते हैं लगातार कि अभी हमने देखा है कि दिसंबर से लेकर अब तक जो मोबाइल टेलीकॉम कंपनियां हैं वो अपने रेट बढ़ा चुकी हैं। वो रेट क्यों बढ़ाए गए, किस कारण बढ़ाए गए, इसकी जानकारी उन्होंने ट्राई को नहीं दी। और सबसे बड़ी बात तो है, हमने अपने पुराने भी कई जो हमारे एपिसोड रहे उसमें हमने बताया ये बात कि जब हमने दिखाया अपने कार्यक्रम में कि जो महीना होता है वो साल में बारह महीने होते हैं, पर जो टेलीकॉम कंपनियां हैं वो अट्ठाईस दिन के हिसाब से हमसे तेरह महीने का भुगतान कराती है। यानी हमको, हम रिचार्ज कराते हैं बारह तेरह बारह महीने का और भुगतान करते हैं हम तेरह महीने का। तो यहाँ पर जो टेलीकॉम कंपनियां हैं उनके भी समीक्षा होनी ज़रूरी है, उनके दाम निर्धारण की समीक्षा होनी ज़रूरी है और साथ ही साथ जो एफएमसीजी कंपनियां हैं, जो बड़ी कंपनियां हैं, जो खाद्य वस्तुएं बनाती हैं, इनके दाम की निर्धारणता भी बहुत होना ज़रूरी है कि अगर आपने दाम बढ़ाएं तो उसका कारण क्या है, और इनको उस विभाग को जानकारी देनी चाहिए कि हमने अगर रेट बढ़ा रहे हैं तो हम क्यों बढ़ा रहे हैं, क्या कारण है, हमारा क्या चीज़ बढ़ी है, क्या हमारी लागत बढ़ी है, क्या समस्याएं बढ़ी हैं, किन चीज़ों के कारण हमको रेट बढ़ाने पड़ रहे हैं। तो यहाँ पर सबसे बड़ी बात है कि जो मूल्य हैं उनकी दाम की निर्धारण नीति होनी चाहिए और उसकी समीक्षा लगातार होती रहनी चाहिए। सबसे आवश्यक है यहाँ पर दाम निर्धारण नीति, क्योंकि गरीब जनता जिसे पिसती है और मजबूरी है, उनको अपनी जीवन यापन करने के लिए उन सारे सामानों को खरीदना पड़ता है। हम तेल भी खरीदना पड़ता है, हमको नमक भी खरीदना पड़ता है, हमको खाद्य वस्तुएं भी खरीदनी पड़ती है, हमको दूध भी खरीदना पड़ता है, हमको सारी चीज़ें खरीदनी पड़ती है जो जीवन यापन के लिए बहुत आवश्यक है। पर इन चीज़ों पर लगातार जिस तरह से टैक्सेस बढ़ रहे हैं, जिससे जिस तरह से इनके दाम बढ़ रहे हैं, तो उससे गरीबों की जेब पर निश्चित रूप से कटौती हो रही है और गरीब जनता उससे परेशान है। भाई अमीर तो परेशान इसलिए नहीं होगा, अमीर वाला इतना पैसा है, वो चाहे तो बड़ी कीमतों पे भी अपना जीवन यापन कर सकता है, उसके बाद समस्या नहीं है। पर जो मध्यम आय वर्ग है, जो गरीब दुर्बल आय वर्ग है, उनके लिए समस्या सबसे बड़ी है और इस पर दाम निर्धारण नीति बहुत आवश्यक है। साथ ही साथ जो तीसरी हम बात कर रहे हैं वो कर रहे हैं जमाखोरी की। जमाखोरी बहुत लगातार बढ़ रही है और जमाखोरी के कारण भी बहुत कुछ निर्भर करता है। इसके कारण भी तमाम तरह के रेट जो हैं, दर होती है, दाम होते हैं, वो ऊपर नीचे होते रहते हैं। तो हमको जमाखोरी को लेकर भी समीक्षा करनी पड़ेगी, उस पर भी नीति बनानी पड़ेगी, जिससे कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा पैसा ना कमा पाएँ और गरीबों को ना ठग पाएँ। क्योंकि जिसको मौका मिलता है देश में, वो अपने आप को बेहतर और कमाने की सोचता है। और जैसा इस समय हम देख रहे हैं कि नींबू 200 से 240 रुपये किलो बिक रहा है। क्यों बिक रहा है जानकारी नहीं, क्या मजबूरी है पता नहीं, किस कारण बिक रहा है पता नहीं। ना सरकार को जरूरत और ना अफसरशाही को जरूरत और ना जिनको बेचने वाले उनको जरूरत। जरूरत किसको है, परेशानी किसको है, वो है आम जनता को। वो नींबू जो कि इस गर्मी के मौसम में बहुत आवश्यक है, क्योंकि आदमी शिकंजी के माध्यम से डिहाइड्रेशन के लिए साइट्रिक होना बहुत ज़रूरी है। साइट्रिक जो नींबू साइट्रिक एसिड का स्रोत है और खट्टे फल इस मौसम में बहुत ज़रूरी होते हैं। जैसे हम देख रहे हैं संतरा हो गया, मौसमी हो गई और जो नींबू हो गए, इस इस मौसम में बहुत आवश्यक होते हैं अपने आप को स्वस्थ बनाए रखने के लिए। पर यहाँ पर जिस तरह से रेट बढ़ रहे हैं, दाम लगातार बढ़ रहे हैं, स्थिर हो गए और बड़े दामों पर जाके वो नींबू जो इस मौसम में कभी साठ रुपये किलो होता था, वो आज लगभग लगभग चार गुना रेट पर बिक रहा है और दो सौ चालीस, दो सौ रुपये किलो बिक रहा है। तो यहाँ पर इस चीज़ की समीक्षा होनी ज़रूरी है, क्योंकि दाम जब जब तक आप जमाखोरी पर समीक्षा नहीं करेंगे, जमाखोरी पर नीति नहीं बनाएंगे, दाम निर्धारण की नीति नहीं बनाएंगे, तब तक ऐसी स्थिति पैदा होती रहेगी। और अब समय आ गया है कि हमको इस दिशा में काम करना पड़ेगा। चौथी जो सबसे बड़ी बात है वो नीति है चिकित्सा संबंधी। हम चिकित्सा कराते हैं और सभी जगह अलग अलग रेट लिस्ट है, हर जगह शोषण होता है। कहीं वो दवा ज़्यादा मिलती है, कहीं वो दवा कम की मिलती है।
एमआरपी, एमआरपी यानी मैक्सिमम रिटेल प्राइस, यानी हम किसी वस्तु को की जो बेचने की जो दर होती है सबसे ज़्यादा एमआरपी होती है, सबसे ज़्यादा इस कीमत बेच सकते हैं पर उससे कम कीमत पे बेच सकते हैं। और हम देख रहे हैं कि चिकित्सा क्षेत्र में जो दवाइयों का क्षेत्र है उसमें इतना ज़्यादा मार्जिन होता है कि उस मार्जिन से डॉक्टर को भी लाभ मिलता है और जो कंपनियां हैं उनको भी लाभ मिलता है, और वो छोटी से छोटी लागत वाली चीज़ को महंगे लागत में बेचते हैं और इसका लाभ मिलता है डॉक्टर्स को, इसका लाभ मिलता है कंपनियों को, पर इसका सबसे बड़ा नुकसान होता है वो होता है आम जनता को, क्योंकि वो खरीदती है। और देखने में यहाँ तक आया सूत्रों के मुताबिक कि तेरह तेरह रुपये वाले सिरप होते हैं या जो तेरह रुपये वाली गोलियाँ होती हैं वो मार्केट में आम जनता को साठ साठ रुपये में मिलती हैं और मजबूरन जनता को अपने लोगों के लिए, अपने लिए इलाज के लिए उन दवाओं को खरीदना पड़ता है बिना किसी हिचक के साथ, चाहे उनकी देह गवारा करे और चाहे ना करे, पर उनको दवाई लेना मजबूरी हो जाती है क्योंकि उनको अपनों, अपनी और अपनों की जान बचाना आवश्यक है। और ये जो व्यवस्था है ये अभी नहीं है, ये हमारी व्यवस्था सालों चली आ रही है। हमने कोरोना टाइम में भी देखा तमाम तरह की जो जीवन रक्षक दवाएं थी उन पर भी खूब कालाबाजारी हुई। कंपनियों ने, दुकानदारों ने, थोक विक्रेताओं ने कोई कसर नहीं छोड़ी उस वैश्विक महामारी में, जहां अपने अपनों के जाने कितने परिवार बिगड़ उजड़ गए, कि जाने कितने लोग मर गए, कितने बच्चे अनाथ हो गए, पर यहाँ पर मुनाफाखोरी के चक्कर में छोटी छोटी दवाओं को महंगे दामों पर बेचा गया, उसकी भी ब्लैक हुई, उसकी भी कालाबाजारी हुई और जनता इससे त्रस्त रही। पर जिम्मेदार केवल और केवल हाथ पे हाथ डाले बैठे रहे। अगर वो चाहते तो इस तरह की चीज़ें नहीं हो सकती हैं, पर अब समय आ गया है कि अगर आप चाहें तो चिकित्सा, दवाई, व्यवस्थाएं, इलाज पर भी नीति बनाएं। आपको हो, पता होना चाहिए कि कहाँ पर कितना खर्च होगा। अगर ऑपरेशन है तो उसका कितना खर्च होगा, अगर ये सर्जिकल सामान है उसकी कीमत क्या होगी, अगर ये दवा है उसकी कीमत क्या होगी। इस पर भी एक समीक्षा होनी ज़रूरी है, समीक्षा नीति आनी ज़रूरी है और यहाँ पर भी इनके दाम निर्धारण नीति होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि लगातार लोग मनमानी कर रहे हैं और जिसका नुकसान आम जनता को हो रहा है। तो चिकित्सा क्षेत्र में भी आपको प्रयास करने होंगे, चिकित्सा क्षेत्र में भी आपको देखना होगा कि कहाँ पर नुकसान हो रहा है और कहाँ पर बेहतर कर सकते हैं, कहाँ पर नियंत्रण कर सकते हैं, कहाँ पर आम जनता का बोझ कम कर सकते हैं। और ये हमारी जिम्मेदारी है, सरकार की जिम्मेदारी भी है और अफसरशाही की जिम्मेदारी है और हम जैसे खबरनवीसों की भी जिम्मेदारी है कि अपने कार्यक्रम के माध्यम से ऐसे लोगों को बताते रहें, जिम्मेदारों को जगाते रहें, सरकारों को ये चीज़ दिखाते रहें कि अगर ये गलत हो रहा है तो इसको हम कैसे बेहतर कर सकते हैं।
अभी हाल में ही पांच राज्यों में चुनाव हुए और चार राज्यों में बीजेपी ने दोबारा सरकार बनाई और बीजेपी पहले से ज़्यादा सक्रिय नजर आ रही है। पर इस सक्रियता के बीच लगातार हम देख रहे हैं कि सरकार एजेंडा बना रही है, सरकार रोड मैप बना रही है, सरकार योजना बना रही है, पर इन योजनाओं के बीच तो सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आप योजना बना रहे हैं, उनका क्रियान्वयन कर रहे हैं, उसकी समीक्षा कर रहे हैं, तो जो ये मुद्दे हमने बताए हैं, इन मुद्दों की समीक्षा कब होगी, इन मुद्दों पर काम कब होगा, इन मुद्दों से जनता को निजात कब मिलेगी, किसी को नहीं पता। जाम, आज के समय जाम की समस्या हर जगह है और जाम की बात बहुत होती है, कई बड़े पेपरों में निकलता है, कई बड़े माध्यमों से जाता है, तो अफसरशाही जागृत होती है, उसका कुछ दिन जाम चलता है, उसका फिर जाम लगना शुरू हो जाता है। और जो पटरी दुकानदार हैं उनको भी शोषित किया जाता है, उनका भी शोषण किया जाता है महकमों द्वारा। तो यहाँ पर जो नीति हम पटरी दुकानदारों के लिए बनाए हैं, जो नीति हम बेरोजगारों के लिए बनाए हैं, उस नीति की समीक्षा भी होनी भी जरूरी है। एक समीक्षा स्तर होना चाहिए, एक समीक्षा की व्यवस्था होनी चाहिए, जिससे एक स्पष्ट हो कि उनको दुकान कहाँ लगानी है, उनको कहाँ काम करना है, उनको अपना टेम्पो कहाँ खड़ा करना है, उनको अपने आप को कैसे व्यवस्थित करना है, और इस पर एक नीति आना बहुत ज़रूरी है। इस, इस की समीक्षा होना बहुत आवश्यक है। साथ ही साथ सबसे बड़ा जो विभाग होता है वो कृषि विभाग। कृषि विभाग पर भी नीतियाँ होनी बहुत ज़रूरी है। कृषि विभाग में कैसे बेहतर उत्पादन हो, कैसे ज़्यादा से ज़्यादा जो महंगी फसलें हैं वो उपजाई जा सकें, कैसे कम से कम कीमत में हम उत्पादन को बढ़ा सकते हैं, कैसे हम नेचुरली तरीके से अच्छी चीज़ें उत्पन्न कर सकते हैं, कैसे हम लगातार औषधीय युक्त पेड़ों को लगा सकते हैं जिससे कि औषधि युक्त पेड़ों का विस्तार हो और लोगों को बेहतर कमाई भी हो और साथ ही साथ लोग <clears throat> इन औषधि युक्त जो पौधे हैं, जो जड़ी बूटी है, उसका लाभ ले सकें। तो यहाँ पर जो कृषि है उसमें भी नीति होनी जरूरी है, उसमें समीक्षा होनी जरूरी है। जब आप समीक्षा करेंगे तो आपको पता चलेगा कि हम क्या बेहतर कर सकते हैं। तो यहाँ पर नीति आपको कृषि क्षेत्र में बनानी पड़ेगी। अब मैं आता हूँ ऊर्जा नीति। ऊर्जा के लिए लगातार हम देखते हैं कि बिल होते हैं, वो बिल दिए जाते हैं और उनमें तमाम चीज़ें ऐसी होती हैं जो निर्धारित होती हैं, उसका जनता को हमेशा भुगतान करना पड़ता है। हर बिल में वो चार्जेस लगाए जाते हैं। वो चार्ज क्या है, उनकी समीक्षा होनी चाहिए, क्योंकि इस समय पहले से ही जनता महंगे यूनिट के हिसाब से भुगतान कर रही है और एक तरफ जहां जनता पहले से महंगाई के डर से बेहाल है और इस तरह की ऊर्जा की जो बिजली की जो दरें हैं वो अगर बढ़ेंगी, उनमें अगर दर स्थिर रहेंगी और तमाम चार्जेस उनमें लिए जाएंगे तो जनता उस चार्जों को देने पीछे रहेगी। और निश्चित रूप से जो बकाया होता है वो बकाया भी इसीलिए होता है कि जनता उन रेटों का, उन दरों का या उन बिल का भुगतान करने में अक्षम हो जाती है, क्योंकि उसको जनता के ऊपर चौतरफा मार पड़ रही है, चाहे वो डीजल पेट्रोल की हो, चाहे मोबाइल की हो, चाहे सब्जी की हो, चाहे खाद्य सामग्री की हो, चाहे शिक्षा की हो, चाहे चिकित्सा की हो, वो चारों तरफ से महंगाई के डर से प्रभावित हो रही है और अब उसको तमाम ऐसे चीज़ों से राहत दिलानी चाहिए जो से वो अपने आप को कुछ बेहतर महसूस करे। तो ऊर्जा नीति यहाँ बनानी चाहिए। हम देखते हैं लगातार नगर विकास विभाग काम करता है और हाउस टैक्स और तमाम तरह के टैक्सेस लेते हैं, पर हम ये नहीं देखते हैं कि क्या बेहतर हो रहा है, जहाँ पर हम कॉलोनी टैक्स ले रहे हैं क्या वहाँ पर बेहतर साफ सफाई है, क्या वहाँ पर बेहतर ड्रेनेज है, क्या वहाँ पर बेहतर कूड़ा प्रबंधन है, क्या वहाँ पर बेहतर व्यवस्थाएं की गई हैं। कोई जानकारी नहीं, कोई नीति नहीं, कोई समीक्षा नहीं। केवल रेटिंग होती है और रेटिंग के नाम रेटिंग के नाम से लोगों का स्तर तय होता है, जिलों का स्तर तय होता है और वो छप जाता है और उसको मान लिया जाता है। पर वास्तविकता क्या है वो आपको निर्धारण करना पड़ेगा, क्योंकि जब तक आप निर्धारण नहीं करेंगे तब तक आपको पतो पतो नहीं, पता नहीं चलेगा। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि जो, जो भी टैक्सेज होते हैं उनका भी निर्धारण होना बहुत ज़रूरी है, कि जब तक आप निर्धारण नहीं करेंगे तब तक आपको पता नहीं चलेगा और आप ये स्तर भी नहीं कर पाएंगे, आप ये जान भी नहीं पाएंगे कि आपको किस मुद्दे पर, किस जगह पर, किस विषय पर, किस विभाग में समीक्षा करनी ज़रूरी है। तो आज के इस कार्यक्रम में हमने तमाम विषयों पर चर्चा की कि आपको समीक्षा करना बहुत ज़रूरी है। और मैं अपने इस कार्यक्रम के माध्यम से केंद्र सरकार और राज्य सरकारों से और साथ ही साथ अफसर साहों से भी ये निवेदन करना चाहूँगा कि आप लोग अगर चाहते हो कि जनता की समस्याओं का समाधान हो, चाहे चिकित्सा की बात हो, चाहे शिक्षा की बात हो, चाहे दाम निर्धारण की बात हो, चाहे महंगाई की बात हो, चाहे पेट्रोल डीजल की बात हो, चाहे विकास की बात हो, अगर हम बेहतर समीक्षा करेंगे, अगर एक समीक्षा विभाग, एक समीक्षा मंत्रालय बनाया जाए जिसमें केवल और केवल समीक्षाएं की जाएं, जिसमें केवल और केवल ये जानकारी दी जाए कि अगर ये दाम बढ़ाए गए हैं, क्यों बढ़ाए गए हैं, और इनकी लगातार समीक्षा होती रहे, अगर अनावश्यक रूप से बढ़ाए गए हैं तो उसको कम भी किया जा सके, अगर अनावश्यक रूप से नहीं बढ़ाए गए हैं तो उनको स्थिर भी किया जा सके, और समय-समय पर उस विभाग के अधिकारी ये जानकारी मीडिया के माध्यम से लोगों को पहुंचाते रहें कि ये समस्या, जिससे जनता को भी पता चलेगा कि अगर हम पर महंगाई पड़ रही है तो क्यों पड़ रही है। पर यहाँ पर तो बताया जाता है कि रूस यूक्रेन युद्ध, रूस यूक्रेन युद्ध तो अभी एक, एक डेढ़ महीने से चल रहा है, इसके पहले लगातार महंगाई बढ़ रही है और महंगाई अभी से नहीं बढ़ रही है, महंगाई की जो डायन है वो लगातार अपना विकराल रूप लेती जा रही है और यहाँ पर काम करने की जरूरत है। और सबसे बड़ी बात है कि समीक्षा नीति बनाने की जरूरत है। और साथ ही साथ मैं अपने कार्यक्रम के माध्यम से कहना चाहूँगा, अगर एक समीक्षा विभाग बनाया जाए जो केवल सारी व्यवस्थाओं की नीतियों की समीक्षा करे, कुछ बेहतर परिणाम सामने आ सकते हैं और कम हो सकता है दर्द आम जनता का। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।